बच्चों, इसके पूर्व में आपने संबंध के बारे में अध्ययन किया है। अब हम फलन के बारे में पढ़ेंगे। फलन अर्थात फंक्शन। आइए बच्चों, हम सबसे पहले इनकी परिभाषा देखते हैं। वास्तव में बच्चों, आप देखेंगे कि फलन एक विशेष प्रकार का संबंध ही होता है। एक विशेष प्रकार के संबंध को ही हम फलन कहते हैं। तो देखते हैं किस प्रकार के विशेष संबंध को हम फलन कहते हैं। आइए इसकी परिभाषा देखते हैं। आप स्क्रीन पे देखें बच्चों, एक संबंध F समुच्चय A से समुच्चय B में एक फलन कहलाता है यदि समुच्चय A का प्रत्येक अवयव समुच्चय B में एक अद्वितीय प्रतिबिंब रखता है। क्या मतलब बच्चों, एक अद्वितीय प्रतिबिंब रखता है मतलब समुच्चय A के प्रत्येक अवयव का समुच्चय B में एक अद्वितीय अवयव से संबंधित हो, तब हम कहते हैं यह संबंध एक फलन प्रदर्शित कर रहा है। और इसे सांकेतिक रूप में हम दर्शाते हैं F such that A tends to B। आप स्क्रीन में देखिए बच्चों, F सच दैट समुच्चय A से समुच्चय B। अब यदि फलन f में x belongs to A के संगत अवयव y belongs to B है, ध्यान दें बच्चों यहां पर, यदि एक फलन f में x belongs to A के संगत y belongs to B है, तब इसे y is equal to f of x से दर्शाते हैं। स्क्रीन पे देखें, y is equal to f of x, जहां y को x का f प्रतिबिंब कहते हैं और x को पूर्व प्रतिबिंब कहते हैं। इसे हम तीर आरेख द्वारा भी दर्शा सकते हैं। बच्चों देखिए कि हम इस फलन को किस प्रकार से तीर आरेख द्वारा दर्शा दर्शा सकते हैं। देखिए, समुच्चय A, ये समुच्चय B, यदि A से B में फलन F प्रदर्शित हो रहा है, अर्थात यदि समुच्चय A का अवयव X समुच्चय B के अवयव Y से संबंधित है, अर्थात y x का प्रतिबिंब है तो y is equal to f of x होगा। तो इस तीर आरेख को हम इस प्रकार से समझेंगे और दर्शाएँगे। तो बच्चों, यहाँ पर समुच्चय A से समुच्चय B में यदि फलन प्रदर्शित हो रहा है तो उसको हम कैसे दर्शाते हैं? F such that A tends to B। आइए बच्चों, हम फलन से संबंधित कुछ अन्य परिभाषिक शब्द जानते हैं। तो पहला हम परिभाषित शब्द लेते हैं, फलन का प्रांत अर्थात डोमेन ऑफ function. देखिए, फलन f such that A tends to B, screen पे देखें, फलन f such that A tends to B, इसमें समुच्चय A को फलन f का प्रांत कहते हैं। दूसरा परिभाषिक शब्द है फलन का सहप्रांत, कोडोमेन ऑफ function. देखें आप स्क्रीन पे, फलन f such that A tends to B में समुच्चय B को फलन f का सहप्रांत कहते हैं। और तीसरा फलन का परिसर अर्थात रेंज ऑफ function. तो परिसर क्या होता है, ध्यान दें बच्चों, इसको गौर से समझने की जरूरत है। अधिकांश सवालों में फलन का परिसर पूछा जाता है। तो देखें आप, फलन f such that A tends to B में समुच्चय A के सभी अवयवों के f प्रतिबिंबों का समुच्चय फलन का रेंज कहलाता है। और इसे हम इस प्रकार से दर्शाते हैं कि f का परिसर is equal to f of A। ध्यान दें बच्चों, फलन f का परिसर बराबर f of A, अर्थात इसे हम समुच्चय निर्माण रूप में इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, f का परिसर is equal to f of x such that x belongs to A। यहां पर यह याद रखना जरूरी होगा बच्चों कि फलन का परिसर सदैव उस फलन के सहप्रांत का उपसमुच्चय होता है। अर्थात हम इसे ऐसा भी समझ सकते हैं कि परिसर सदैव अपने प्रांत का प्रतिबिंब होता है। ध्यान दें बच्चों, किसी फलन का परिसर सदैव अपने प्रांत का प्रतिबिंब होता है और उसे हम इस प्रकार से दर्शाते हैं। आप देखिए, f of A is the subset of समुच्चय B। Screen पे देखिए बच्चों, f of A is the subset of समुच्चय B।
आइए बच्चों, फलन को सरलता से समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। आप स्क्रीन पे देखें उदाहरण, f such that w tends to n द्वारा परिभाषित फलन f of x is equal to x plus two. यहां पर f such that w tends to n, w मतलब पूर्ण संख्याओं का समुच्चय और n का मतलब प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय। तो फलन f कैसे परिभाषित है? पूर्ण संख्याओं के समुच्चय से प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय में परिभाषित फलन है। तो f such that w tends to n का अर्थ क्या है बच्चों? यहां पर f का जो प्रांत है वो w है। W अर्थात zero comma one comma two comma three comma four dash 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 and so on, अर्थात पूर्ण संख्याओं का समुच्चय। और दूसरा f का सहप्रांत बराबर n अर्थात one comma two comma three comma four comma dash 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 and so on, अर्थात प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय। और इसमें फलन दिया है f of x is equal to x plus two. तो बच्चों यहां पर समझना है f of x is equal to x plus two, x का मतलब प्रांत और f of x का मतलब उसका परिसर। तो हम बच्चों इस फलन को हम तीर आरेख द्वारा प्रदर्शित करते हैं और स्क्रीन पे आप देखें कि हम इस फलन f of x equal to x plus two को किस प्रकार से तीर आरेख द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं। ये देखिए, ये समुच्चय W जो कि f का प्रांत है, W यानी zero one two three four and so on, और दूसरा इसका सहप्रांत प्राकृतिक संख्या का समुच्चय n। आप देखें one two three four five six and so on. अब ये कैसे संबंधित है बच्चों? देखिए फलन f कैसे संबंधित है, f of x is equal to x plus two, यानी परिसर में जो सदस्य आएंगे वो प्रांत से दो ज्यादा। तो हम यहां पर संबंधित करते हैं बच्चों, आप स्क्रीन पे देखें, जीरो का संबंध दो से होगा, f of x equal to x plus two, x equal to zero रखिए तो zero plus two is equal to two, तो जीरो का संबंध दो से, ठीक इसी प्रकार से हम अन्य को संबंधित कर सकते हैं। वन का संबंध थ्री से, टू का संबंध फोर से, थ्री का संबंध फाइव से, फोर का संबंध सिक्स से, इसी प्रकार से अन्य को हम संबंधित कर सकते हैं। अब इसका अवलोकन कीजिए बच्चों, इस तीर आरेख के अवलोकन से हम देख सकते हैं कि आप सहप्रांत को देखिए, आप सहप्रांत का अवयव एक, यहां देखिए, इसका प्रांत के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है, अर्थात एक प्रांत के किसी भी अवयव का प्रतिबिंब नहीं है। इसलिए फलन एफ का परिसर एक को छोड़कर सभी प्राकृतिक संख्याएं होंगी, जिसको हम लिख सकते हैं two comma three comma four comma five and so on. और इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, एफ का परिसर is equal to N minus one, एक को छोड़कर। और यहां से स्पष्ट है कि फलन एफ का परिसर is the subset of natural number N. क्या देखने को मिल रहा है बच्चों? परिसर इज द सबसेट ऑफ सहप्रांत। स्पष्ट हो रहा है यहां पर, क्योंकि सहप्रांत का अवयव एक छूट रहा है, वो उसके परिसर में नहीं आ रहा है। तो इस कंक्लूजन को समझना है बच्चों, परिसर इज द सबसेट ऑफ सहप्रांत। इस तीर आरेख से हम अन्य जानकारियां भी हासिल कर सकते हैं। देखिए, आप स्क्रीन पे देखते जाए बच्चों, प्रांत के प्रत्येक अवयव का प्रतिबिंब सहप्रांत में मिलेगा। तो आप देखते जाएं, शून्य का प्रतिबिंब दो, एक का प्रतिबिंब तीन, दो का प्रतिबिंब चार, तीन का प्रतिबिंब पांच, चार का प्रतिबिंब छह एंड सो ऑन। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से हम और बढ़ते जाएं तो हमको मिलेगा एक सौ निन्यानवे का प्रतिबिंब दो सौ एक। इसी प्रकार से हम ये भी कह सकते हैं कि दो का पूर्व प्रतिबिंब शून्य, पूर्व प्रतिबिंब, तीन का पूर्व प्रतिबिंब एक, चार का पूर्व प्रतिबिंब दो। इसी प्रकार से हम अन्य अवयवों का पूर्व प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं। जैसे दो सौ एक का पूर्व प्रतिबिंब क्या होगा बच्चों? एक सौ निन्यानवे। तो इस प्रकार से हम किसी अवयव का प्रतिबिंब अथवा सप्रांत के किसी अवयव का पूर्व प्रतिबिंब हम प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों, आप स्क्रीन पे देखें, फलन की पहचान करने के लिए हम ये चार प्रकार के तीर आरेख का अवलोकन करते हैं। आइए देखिए, पहला तीर आरेख देखिए आप, ये दो समुच्चय दिया गया है। पहले समुच्चय का अवयव ए बी सी और दूसरे समुच्चय का अवयव एक दो तीन, और किस प्रकार से संबंधित है देखिए, ए का संबंध वन से, बी का संबंध दो से, सी का संबंध तीन से। क्या मतलब यहां पर क्या देखने को मिल रहा है बच्चों? इस तीर आरेख से स्पष्ट है कि प्रांत के प्रत्येक अवयव का सप्रांत में एक अद्वितीय प्रतिबिंब है। अर्थात आप देख सकेंगे f of A is equal to one, f of B is equal to two, f of C is equal to three. ठीक है बच्चों, तो हम इसे फलन कहेंगे। ध्यान देना है, यदि प्रांत के प्रत्येक अवयव का सप्रांत में एक अद्वितीय प्रतिबिंब है तो निश्चित रूप से वह फलन होगा, अर्थात यह एक फलन है। दूसरा आप तीर आरेख देखिए, ये तीर आरेख देखिए, यहां पर किस प्रकार से संबंधित है। पहला समुच्चय जिसके अवयव ए बी सी और दूसरा समुच्चय जिसके अवयव एक दो तीन। अब इसमें कैसे संबंधित है देखिए बच्चों, ए का संबंध वन से, बी का संबंध टू से, सी का संबंध भी थ्री से है। आप अवलोकन करें तो यहां पर भी अवलोकन से स्पष्ट होता है कि प्रांत के प्रत्येक अवयव का सप्रांत में एक अद्वितीय प्रतिबिंब है, मौजूद है। अर्थात कह सकते हैं कि f of A is equal to one, f of B is equal to also one and f of C is equal to also one. इसका मतलब यह भी एक फलन है। तीसरा आप तीर आरेख देखिए, तीसरा तीर आरेख देखिए आप, इसमें किस प्रकार से दोनों समुच्चय के अवयव संबंधित है। ये समुच्चय, पहला समुच्चय जिसका अवयव है ए बी सी और ये दूसरा समुच्चय जिसका अवयव है वन टू थ्री। कैसे संबंधित है देखिए, ए का संबंध वन के साथ, बी का संबंध टू के साथ। इस तीर आरेख में इतना ही दिया है। क्या देखने को मिल रहा है बच्चों यहां पर? यहां पर प्रांत का तीसरा अवयव सी का सप्रांत में कोई भी प्रतिबिंब नहीं है, छूटा हुआ है, संबंधित नहीं है। अर्थात केवल क्या दिख रहा है यहां पर कि f of A is equal to one, f of B is equal to two, C का कोई प्रतिबिंब नहीं है। इसका मतलब यह फलन नहीं है। और एक लास्ट तीर आरेख देखते हैं और इसका अवलोकन करते हैं। इस, इस तीर आरेख को देखिए बच्चों आप, ये पहला समुच्चय है जिसके अवयव ए बी सी और ये दूसरा समुच्चय जिसके अवयव एक दो तीन। अब ये कैसे संबंधित है बच्चों देखिए आप, यहां पर देखने को मिल रहा है ए का संबंध वन से और ए का संबंध टू से भी है। ध्यान देना यहां पर तीर आरेख जो बना हुआ है, ए का संबंध वन से भी है, ए का संबंध टू से भी है, बी का संबंध टू से है और सी का संबंध थ्री से है। अब इसके अवलोकन से क्या स्पष्ट हो रहा है बच्चों, यहां देखने को मिल रहा है कि प्रांत का एक अवयव ए, इसका सह प्रांत में दो प्रतिबिंब वन और टू है, अर्थात f of A is equal to one और f of A is equal to two भी है। प्रांत के एक अवयव का सह प्रांत में दो दो प्रतिबिंब है जो फलन को परिभाषित नहीं करता। अतः क्या स्पष्ट हो रहा है कि यह फलन नहीं है। तो ध्यान देना बच्चों कि यदि हम किसी संबंध को तीर आरेख द्वारा प्रदर्शित करते हैं तो तीर आरेख के माध्यम से उसका अवलोकन करके हम स्पष्ट कर सकते हैं कि वह फलन है अथवा नहीं है। आगे हम इन पर आधारित प्रश्न करेंगे, उदाहरण करेंगे और उस पर चर्चा करेंगे बच्चों।
बच्चों, अब आप संबंध और फलन दोनों की परिभाषा पढ़ चुके हैं। आइए हम नीचे के कुछ प्रश्नों पर विचार करते हैं और कोई संबंध फलन कब बन जाता है, अर्थात हम संबंध जो है फलन है अथवा नहीं, इसकी पहचान करना सीखेंगे। हम आपके टेक्स्ट बुक के प्रश्नावली दो दशमलव तीन के कुछ प्रश्नों पर विचार करते हैं। चलिए एक प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए संबंधों में से प्रत्येक का निरीक्षण कीजिए और प्रत्येक दशा में कारण सहित बताइए कि क्या यह फलन है अथवा नहीं। तीन प्रश्न इन्होंने रखा है। पहला संबंध r is equal to क्रमित युग्म two one comma three one comma four two. दूसरा दिया है संबंध r is equal to two two comma two four comma three three comma four four. तीसरा संबंध r is equal to one two comma two three comma three four comma four five comma five six comma six seven. बच्चों, अब इन्होंने क्या कहा है कि निरीक्षण कीजिए इन संबंधों को और हमें बताना है कि ये फलन है अथवा नहीं, और यदि है तो हमें उसका कारण भी बताना है। चलिए बच्चों, पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न में संबंध r is equal to दिया गया है two one comma three one comma four two. इन तीनों क्रमित युग्म के अवयवों को गौर से देखिए, निरीक्षण कीजिए। यहां पर कोई भी दो क्रमित युग्म के प्रथम घटक समान नहीं है, सब पृथक पृथक हैं। इसका मतलब है प्रांत के प्रत्येक अवयव का सहप्रांत में एक अद्वितीय प्रतिबिंब है, इसलिए यह संबंध आर एक फलन है। बच्चों, आपको ध्यान रखना होगा कि कोई संबंध यदि दिया है उसके प्रत्येक क्रमित युग्म को गौर से देखिए। यदि इन क्रमित युग्मों में से कोई भी दो क्रमित युग्मों के प्रथम घटक समान नहीं है तो निश्चित रूप से वह संबंध एक फलन को दर्शाता है, यह ध्यान रखना है। दूसरा प्रश्न को देखते हैं। R is equal to दिया है क्रमित युग्म two two, two four, three three, four four. इसका निरीक्षण कीजिए, क्या देखने को मिल रहा है बच्चों। यहां पर शुरू के दो क्रमित युग्मों को देखिए, टू टू और टू फोर, इनके प्रथम, प्रथम घटक समान है। दोनों क्रमित युग्म में पहला घटक दो है, अर्थात प्रांत के एक ही अवयव के सह प्रांत में दो दो प्रतिबिंब हैं, अतः यह संबंध एक फलन नहीं है। ध्यान रखना बच्चों, निरीक्षण में यदि ये पता चल जाए क्या कि एक ही अवयव के प्रांत के एक ही अवयव के सप्रांत में दो दो प्रतिबिंब हैं, इसका मतलब वह फलन नहीं होगा। ये बात को ध्यान पे रखना है। तीसरा प्रश्न भी देख लेते हैं। संबंध r is equal to क्रमित युग्म one two comma two three comma three four comma four five comma five six comma six seven. यहां भी देखिए, हमको इन सभी क्रमित युग्मों का बारीकी से निरीक्षण करना है और देखना है ऐसा तो नहीं कि कोई भी दो क्रमित युग्म का प्रथम घटक समान तो नहीं है, ये देखना है। तो यहां पर निरीक्षण से पता चल रहा है कि कोई भी दो क्रमित युग्मों के प्रथम घटक समान नहीं है, अर्थात प्रांत के प्रत्येक अवयव का एक अद्वितीय प्रतिबिंब है, इसलिए यह संबंध आर एक फलन है।